Good morning students. How are you all? I hope you all are well. बच्चों, आज हम करेंगे गतिविधि। हिंदी की गतिविधि करेंगे। हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। हिंदी की गतिविधि करेंगे, कुछ नया सीखेंगे। ओके बच्चों, चलो हम शुरू करते हैं अपनी गतिविधि। तो बच्चों शुरू करते हैं गतिविधि। ओपन पेज नंबर अलंकृत पुस्तक का page number seventy. Page number seventy अलंकृत पुस्तक का हमारी कविता है, ओ सॉरी हमारी एक्टिविटी है, गतिविधि है, आओ कविता लिखें। ये आज की हमारी गतिविधि है। चलिए हम शुरू करते हैं आज की गतिविधि। देखिए, चित्र देखकर दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनिए और कविता पूरी कीजिए। ये देखिए, ये चित्र दिया हुआ है, इसको देख के हमने अपनी गतिविधि को, ये कविता को हमने पूरा करना है। बिल्ली मौसी आई है, आई या जाना, बिल्ली मौसी आई है, पीती दूध मलाई है। बिल्ली मौसी आई है, पीती दूध मलाई है, चारों ओर धूम मचाई है। भागो बिल्ली मौसी आई है। चूहों ने सभा बुलाई है। पर बिल्ली पकड़ में नहीं आई है। आज कहाँ से खीर खिलाई है। बिल्ली मौसी आई है, पीती दूध मलाई है, चारों ओर धूम मचाई है, भागो बिल्ली मौसी आई है। चूहों ने सभा बुलाई है, पर बिल्ली पकड़ में नहीं आई है। आज कहाँ से खीर खिलाई है। पेज नंबर सेवेंटी वन देखिए, ये एक सड़क किनारे का लग रहा है ना, सड़क का सीन, जैसे एक सड़क के चारों दोनों ओर पेड़ है और उसके ऊपर गाड़ी चल रही है और बीच में कुछ बच्चे बैठे हुए हैं। <clears throat> मेरी डैश रंग की गाड़ी कौन से रंग की है? लाल। तो हम इसमें क्या भरेंगे? देखिए, काली या लाल? लाल। मेरी लाल रंग की गाड़ी जैसी मम्मी पहनती है साड़ी। इसमें बैठे हैं लोग चार। एक, दो, तीन, चार। हॉर्न बजाते हैं बार बार। मेरी लाल रंग की गाड़ी जैसी मम्मी पहनती है साड़ी। इसमें बैठे हैं लोग चार, हॉर्न बजाते हैं बार बार। उसके बाद देखिए तीसरा चित्र। एक लड़की ने ये देखिए चिड़िया को पिलाने के लिए एक बर्तन लिया हुआ है ना, इसमें कुछ डाला हुआ है इसको खिलाने के लिए। ये एक चिड़िया उड़ रही है और ये एक लड़की ने अपने हाथ में कुछ बर्तन लिया हुआ है। देखिए, बोली रीमा चिड़िया रानी। इस लड़की का क्या नाम है? रीमा। बोली रीमा चिड़िया रानी, आओ तुमको पिलाऊं पानी। पानी लिया हुआ है। तुमको बुलाती है मेरी नानी। मुझे भी सुनाती है कहानी। बोली रीमा चिड़िया रानी, आओ तुमको पिलाऊं पानी। तुमको बुलाती है मेरी नानी, मुझे भी सुनाती है कहानी। तो बच्चों, अच्छी लगी ये कविताएँ? आपने ये वीडियो देखना है और ये पूरी अपनी दोनों पेज पेज नंबर सेवेंटी और सेवेंटी वन ये कंप्लीट करनी है तीनों कविताएँ। ओके? और देखिए बच्चों, इसी पुस्तक का page number sixty three, page number sixty three, part सतारह पार्ट सतारह जो आपको मैंने दिया था चौदह दिसंबर को। दिया था ना, मैंने कहा था खुद पूरा करना है। मैंने हिंट बता दिए थे आपको और बोला था ये बहुत इजी है, आपने खुद पूरा करना है। तो कल मैं इसका, वो सॉरी, आज मैं इसका सोल्यूशन भी भेजा है मैंने, वो भी आपने देख के कंप्लीट करना है।
आपने मैचिंग करनी है, कहीं कोई मिस्टेक है तो उसको ठीक कर लेना है। और एक और बात, आपने अक्टूबर ऐसे लिखना है, देखिए, ट नहीं लिखना, त त को ऊ की मात्रा, अक्टूबर। यहाँ भी और यहाँ भी। अक्टूबर ऐसे ही लिखा करोगे आप, ऐसे नहीं लिखोगे, ट नहीं लिखोगे, ट की जगह त लिखोगे। ओके बच्चों, अपना काम कंप्लीट करना और गतिविधि को भी कंप्लीट करना। टेक केयर बच्चों।